नमस्कार, NDC news देख रहे हैं आप। मैं हूं आपके साथ अर्चना कौशल। NDC news हर बार आपके लिए लेकर आता है कुछ खास और स्पेशल स्टोरीज। तो दोस्तों, देखना ये रहेगा कि आज NDC news में आपके लिए क्या है खास।
गुजरात के महिसागर जिले में एक अजीबोगरीब मामला सामने आया है। जिले के अजनवा गांव में एक शख्स को सांप ने काट लिया था। इससे गुस्साए शख्स ने बाद में सांप को ही काट डाला। इतना ही नहीं, उसने सांप को खाने की कोशिश भी की। शनिवार चार मई को हुए इस घटनाक्रम में सांप के शिकार हुए सत्तर वर्षीय किसान पर्वत गाला बारिया को गोधरा ले जाया गया। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक पर्वत को जब सांप ने काटा तो उसने उल्टी करके सारा जहर उसी पर डालने की कोशिश की। बदले की आग में जल रहे इस शख्स ने सांप को पकड़ा और उसे मुंह में डाल लिया। बारिया की बहू ने मीडिया से बातचीत में बताया कि उसने इस घटनाक्रम के बारे में एक प्रत्यक्षदर्शी रिश्तेदार ने उसे जानकारी दी। बहू ने बताया, रिश्तेदार ने सांप उनसे लिया और उसे जला दिया और अस्पताल में ससुर के साथ ही रहे। पहले पीड़ित किसान को लुनावड़ा के अस्पताल ले जाया गया था, लेकिन बाद में एक निजी अस्पताल रेफर किया गया। इसके बाद उसे वहां से गोधरा के सरकारी अस्पताल में ले जाया गया, जहां करीब चार घंटे तक अस्पताल में इलाज चला, लेकिन उसकी मौत हो गई।